जलगांव के खानदेश में दादर ज्वार की आवक शुरू हो चुकी है, लेकिन इस साल रेट उचित नहीं है। न्यूनतम रेट साढ़े पच्चीस सौ तो अधिकतम पैंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल है। तस्वीर ये है कि सभी किसानों को अधिकतम दर नहीं मिल पा रही। पिछले सप्ताह खानदेश में ज्वार का आगमन शुरू हो गया है। खानदेश में तापी, अनेर, पांजरा, गिरनाकाट सूखी दादर ज्वार के लिए काफ़ी प्रसिद्ध हैं। दरअसल दिवाली के बाद सूखी प्रवाहित दादर ज्वार को काली कठोर मिट्टी में बोया गया था। कुछ किसानों को बुआई में देरी होने के कारण खेतों को गीला कर जुताई कर बुआई करनी पड़ी। कई लोगों ने विश्वविद्यालय की संशोधित उन्नत दादर ज्वारी किस्म को लगाया था। कुछ किसानों ने दो बार सिंचाई की तो कुछ को तीन बार तक सिंचाई करनी पड़ी। दरअसल समय पर बोई गई दादर ज्वार की आवक पिछले सप्ताह शुरू हो चुकी है और इस सप्ताह आमद बढ़ती हुई दिखाई दी है। पिछले साल की शुरुआत में दादर ज्वार की औसत कीमत चार हजार रुपये प्रति क्विंटल थी, लेकिन इस साल शुरुआत में औसत दर तैंतीस सौ रुपये तो कुछ बाजार समितियों में चौंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल है। दरअसल छोटे किसानों को अधिकतम पैंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल का बाजार में रेट मिल रहा है, लेकिन अधिकतम किसानों को अपनी ज्वार अट्ठाईस सौ से लेकर उनतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बेचनी पड़ रही है। पिछले सीजन में दादर ज्वार को अप्रैल में सबसे ज़्यादा तिरपन सौ रुपये प्रति क्विंटल का रेट मिला था। शुरू से ही दरें काफ़ी ऊंची थी, लेकिन इस साल शुरुआत में ही दाम मन मुताबिक न मिलने से किसानों में फिलहाल नाराजगी है। वर्तमान में खानदेश में प्रतिदिन औसतन 900 क्विंटल दादर ज्वार की आवक हो रही है। चोपड़ा मंडी में सबसे ज़्यादा 250 से 260 क्विंटल आयात होता है। दरअसल जलगांव बाजार समिति में भी फिलहाल अच्छी खासी आवकें देखने को मिल रही हैं। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि इसके चलते दरों पर फिलहाल दबाव बना रहेगा। Bureau report, market times TV.